अगर आप UPTET 2023 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपको जानना और समझना ये बेहद ज़रूरी है कि कैसे आप पहले ही प्रयास में यूपी टेट की परीक्षा क्वालिफाई कर सकते हैं। और अब केवल क्वालिफाई से काम नहीं चलेगा, क्योंकि जिस प्रकार से shiksha seva chayan aayog में और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में बातें मेंशन की गई हैं कि भविष्य में जाकर के यूपी टेट सीटेट के मार्क्स जोड़े जा सकते हैं, तो निश्चित तौर पर अगर राज्य सरकार जो shiksha seva chayan aayog का गठन कर रहा है, अगर वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 और जो पहले इनका प्रारूप प्रस्तुत किया गया था उसकी बातों पर अगर अमल किया तो निश्चित तौर पर यूपी टेट और सीटेट के मार्क्स बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाएंगे। उस कंडीशन में आपके लिए अब सीटेट और यूपी टेट का मार्क्स सिर्फ क्वालिफाइंग एग्जाम नहीं है। अभी वर्तमान की बात करें तो सिर्फ क्वालिफाइंग ही है, लेकिन भविष्य में क्या हो सकता है कि इसके मार्क्स जोड़े जा सकते हैं। इसलिए आपको इस बात पर ज़्यादा फोकस करना होगा कि कैसे ज़्यादा ज़्यादा मार्क्स लाएं। सिर्फ क्वालिफाई करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि अगर आप अस्सी बयासी नंबर ला करके क्वालिफाई कर भी लेते हैं यूपी टेट सीटेट की परीक्षा में, तो फिर सुपर टेट की परीक्षा में आप जाकर के हंड्रेड परसेंट छट जाएंगे, क्योंकि यूपी टेट का जो लेवल है और सुपर टेट का जो लेवल है, दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर है। अगर जो भी सब्जेक्ट्स कॉमन है, जैसे कि सीडीपी की बात कर लें, ईवीएस की बात कर लें, मैथमेटिक्स की बात कर लें, हिंदी की बात कर लें, इंग्लिश की बात कर लें, यूपी टेट का पेपर प्रीवियस ईयर उठाइए और सुपर टेट का प्रीवियस ईयर पेपर उठाइए, दोनों का लेवल देखिए, जमीन आसमान का अंतर आपको मिलेगा। यानी कि मेरे कहने का मतलब यह है कि आप यूपी टेट सिर्फ क्वालिफाई तक सीमित ना रहें, नहीं तो आपको भविष्य में बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। तो अब जानना ये बेहद ज़रूरी है कि जब हमें अच्छे मार्क्स लाने हैं तो किस प्रकार से लाएं। देखिए, आपको बेस्ट बुक के नाम से यूट्यूब पर ऐसे पचासों वीडियो मिल जाएंगे जो कि पेड प्रमोशन होते हैं विभिन्न पब्लिकेशंस के, ठीक है। पेड प्रमोशन से जो भी बुक आप खरीदते हैं वो सीधे तौर पर एक तरीके से ऑथेंटिक बुक के तौर पर नहीं देखी जाती, क्योंकि हम लोग उस चीज़ को कंज्यूम कर रहे हैं कंटेंट के तौर पर जो कि आयोग ऑथेंटिक नहीं मानता है। जब आप आंसर की को चैलेंज करते हैं या फिर माननीय सुप्रीम कोर्ट, माननीय हाई कोर्ट में मामला जाता है उत्तर कुंजी को लेकर के, तो आयोग सिरे से नकार देता है कि ये बुक जो आप लगा रहे हैं, जिसका प्रूफ लगा रहे हैं, वो ऑथेंटिक बुक नहीं है। तो हम उस बुक को पढ़ें ही क्यों जब आयोग उसको ऑथेंटिक मान ही नहीं रहा है। तो सीधे तौर पर आप जो भी लोकल पब्लिकेशंस होते हैं वो आयोग नहीं मानता है ऑथेंटिक बुक, ठीक है। एनसीईआरटी ही आपकी ऑथेंटिक मानी जाती है। इसका सीधा सा और साफ शब्दों में आप एग्जाम्पल, अभी हाल ही में जो UPTET 2021 की परीक्षा हुई थी उसमें एक प्रश्न पूछा गया था प्राइमरी लेवल में कि शैशवावस्था की काल क्या होती है, तो उसमें जीरो से दो साल भी दिया गया था और जीरो से छः साल भी दिया गया था। आप कितनी भी लोकल पब्लिकेशन बुक उठा करके देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में जो भी चलती हैं उसमें जो शैशवावस्था का काल दिया गया है वो जीरो से छः साल दिया गया है, जबकि आयोग ने इसको गलत मान लिया। आयोग ने जीरो से दो साल को माना था। क्यों? क्योंकि एनसीईआरटी की बुक आप उठा करके देखेंगे तो उसमें जीरो से दो साल मेंशन किया गया है। तो फिर ये लोकल पब्लिकेशन के बुक पढ़ने का फायदा क्या हुआ आपका? एक तो आप गलत चीज़ें कंज्यूम कर रहे हैं, ऊपर से आप अपने आंसर को की को चैलेंज भी नहीं कर सकते इस बुक के आधार पर, तो फिर फायदा क्या है इसको पढ़ने का? बेहतर यही है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा एनसीईआरटी की बुक को कंज्यूम करिए, ताकि कम से कम आप चैलेंज करने लायक तो रहें और कम से कम आप ये एश्योर रहें कि हाँ आप सही चीज़ें पढ़ रहे हैं जिससे आयोग प्रश्न पूछने वाला है या फिर जिसके बेस पर आंसर की तैयार किया जाता है। तो एनसीईआरटी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। आप मैथमेटिक्स की बात करें, ईवीएस की बात करें, सब कुछ आपको एनसीईआरटी से पढ़ना है, सब कुछ आपको एनसीईआरटी में ही मिल जाएगा। हिंदी की बात करें, इंग्लिश की बात करें, मिलेगा आपको नहीं, सीडीपी केवल नहीं मिलेगा। तो सीडीपी के लिए मैं दो बुक आपको प्रीफर करने के लिए बोलूंगा, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। अगर आप चाहें तो उस दोनों बुक को देख सकते हैं, वो ऑथेंटिक बुक है। पिछली की यूपीटेट की परीक्षाओं में और सुपर टेट की परीक्षाओं में इस बुक को आधार बनाते हुए आयोग के आंसर की को चैलेंज किया गया था और माननीय कोर्ट ने इस बुक के आधार पर अभ्यर्थियों को नंबर अलॉट भी किए थे, कॉमन नंबर देने के आदेश भी दिए थे आयोग को। तो आप इस दोनों बुक को ऑथेंटिक बुक मानते हुए आगे की तैयारी कर सकते हैं। कम से कम आप श्योर तो रहेंगे कि हाँ आप सही चीज़ें कंज्यूम कर रहे हैं जिसको आयोग भी सही मानता है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें हो गई। उसके बाद से देखिए, ये तो हो गया कि आप कैसे पढ़, कहाँ से क्या पढ़ने पढ़ेंगे। एनसीईआरटी की बुक पर ही फोकस करना है और सीडीपी के लिए दोनों बुक मैंने आपको बता दिया, जिसका लिंक आपको इसकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके अलावा आपको प्रीवियस ईयर पेपर पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है। प्रीवियस ईयर पर फोकस करना बेहद ज़्यादा जरूरी है। अगर आप वर्तमान में जो 2021 में यूपी टेट का पेपर हुआ था उसका प्राइमरी का पेपर उठा करके देख लीजिए, जो कि 23 जनवरी 2022 को पेपर हुआ था। वो पेपर हूबहू UPTET 2017 का लगभग 70 से 80% हूबहू word by word copy paste था पेपर का। तो आप, आप सोच लीजिए, जो 2017 का पेपर सॉल्व करके गया होगा वो तो 70-80% तो ऐसा ही सॉल्व कर लेगा। तो प्रीवियस ईयर पेपर लगाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और प्रीवियस ईयर पेपर लगाने का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आप केवल उत्तर जानें, बल्कि आप लॉजिकली उसका उत्तर देने में सक्षम है या नहीं, क्योंकि वो उत्तर तो आपने बुक से देख लिया, प्रीवियस ईयर पेपर से या फिर यूट्यूब से देख लिया, लेकिन जब आप लॉजिकली उसको समझे नहीं रहेंगे तो थोड़ा सा भी प्रश्न अगर घुमा दिया गया तो हो सकता है कि आप फंस सकते हैं। तो आप सिर्फ उत्तर जानने तक सीमित नहीं रहें, बल्कि लॉजिकल आंसर देने के लिए सक्षम हो पाए, इस स्तर तक का आपको प्रीवियस ईयर पेपर देखना है, ठीक है। और प्रीवियस ईयर पेपर इस प्रकार से आपको तैयार करना है कि उसमें सिर्फ आपको सही विकल्प तक सीमित नहीं रहना है। चार विकल्प होते हैं तो चारों विकल्पों में यही विकल्प क्यों सही है और बाकी के विकल्प क्यों गलत है, जब आप इसका तार्किक तौर पर आंसर देने में सक्षम हो जाएंगे तब आप समझिए कि हाँ आपने पेपर को सॉल्व कर लिया है। सिर्फ सही उत्तर जानना इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि उत्तर गलत क्यों हो रहा है, बाकी के विकल्प गलत क्यों हो रहे हैं, ये जानना आपके लिए बेहद जरूरी है, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर पेपर उठाइए, उसमें से जो टॉपिक आपको नहीं आता है, जो टॉपिक नहीं आता है, जैसे कि मैथ का मान लीजिए आपने प्रश्न उठाया, मैथ के 30 प्रश्न में से हो सकता है कि 15 प्रश्न आप बिल्कुल ईजिली कर पा रहे हैं, तो उन 15 प्रश्नों पर हमें ध्यान ही नहीं देना है। हमें ध्यान वो देना है जो कि 15 प्रश्न हमें नहीं आ रहे हैं। उसमें से भी 10 प्रश्न हो सकता है कि आप थोड़ा एफर्ट डाल करके कर सकते हैं और 5 प्रश्न आपको बिल्कुल यूनिक मिलेंगे जो कि हो सकता है कि आप पहले ना पढ़े हों, तो उन 5 प्रश्नों पर हमें फोकस करना है। इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट में आपको देखना है, जैसे सीडीपी में हो गया, तो सीडीपी में कुछ क्वेश्चंस बिल्कुल आसान आते हैं, तो उस पर हमें फोकस ही नहीं करना है। जो नए टर्म आपको मिल रहे हैं तुरंत आप उसको नोट डाउन करिए, उसको इंटरनेट पर, यूट्यूब पर कहीं भी सर्च करिए और डीप उसका अध्ययन करिए। धीरे धीरे अगर आप ये प्रैक्टिस करते रहेंगे और प्रीवियस ईयर पेपर ही केवल आपने सॉल्व कर लिया, आप विश्वास करिए सौ नंबर से ज़्यादा आप ऐसे ही यूपी टेट की परीक्षा में ला देंगे। और मैं ये भी आपको बता रहा हूँ कि केवल आपको सही उत्तर तक नहीं रहना है। जब आप गलत उत्तर छांटने की क्षमता आप में विकसित हो जाएगी, यानी कि आप एक गणित के पेपर में आप सिर्फ 30 प्रश्न नहीं कर रहे हैं, बल्कि आप ये देखिए कि चार विकल्प मिला करके आप 120 प्रश्न कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं और चारों विकल्पों में अगर आप लॉजिकली छांट पा रहे हैं कि ये उत्तर सही है और ये उत्तर क्यों नहीं सही है, यानी आप तर्क कर पा रहे हैं, चार एक प्रश्न के आप चार विकल्पों पर चार तरीके से तर्क कर रहे हैं, यानी कि आप एक सौ बीस प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। तो ये चीज़ आपको करना बेहद जरूरी है। इसके अलावा जो चीज़ आपको यूनिक लग रही है उसको नोट डाउन करिए, उसको गूगल से, किताब से, कहीं से भी सर्च करिए, लेकिन उसके बारे में पूरा जब तक आपको समझ में ना आ जाए तब तक आप अगले टॉपिक पर ना जाइए। इस तरीके से धीरे-धीरे आप ये प्रैक्टिस में रहेंगे निश्चित तौर पर। अभी देखिए, अभी यूपी टेट की परीक्षा का अभी कोई खास आ, सामने नहीं है, तो अगर आप एक से दो महीने आप केवल करके देखिए, आपके अंदर उतनी अपार ऊर्जा देखने को मिलेगी और आपके अंदर धीरे-धीरे कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। क्योंकि आपको सिर्फ यूपी टेट तक तो रहना नहीं है, सुपर टेट के लिए भी तो तैयारी करना है। तो यही सब चीज़ सुपर टेट में भी आएंगी, तो क्यों हम केवल यूपी टेट में बयासी नंबर तक सीमित रहें, हम क्यों ना इसमें एक सौ बस, एक सौ बीस नंबर का सोचें। इसके अलावा सिलेबस को भी समझना बेहद ज़्यादा जरूरी है। सीटेट की बात करें और यूपी टेट की बात करें, दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर है। सीटेट की परीक्षा में हर सब्जेक्ट में आपका पंद्रह नंबर का पैडागॉजी पूछा जाता है, जो कि यूपी टेट में बिल्कुल उसका नामो निशान नहीं है। पैडागॉजी आपको सिर्फ सीडीपी के सेक्शन में देखने को मिलेगा, बाकी के सेक्शन में आपको पैडागॉजी देखने को नहीं मिलता है। तो आपको उसी तर-, तरीके से तैयार करना है। कई बंदे क्या होते हैं कि कोचिंग ज्वाइन कर लेते हैं और कोचिंग में सीटेट और यूपी टेट के बच्चों को एक साथ मर्ज करके पढ़ा दिया जाता है, वो बिल्कुल गलत प्रैक्टिस है। वहाँ पर यूपी टेट की परीक्षा में ज़्यादा रटने वाली चीज़ों पर फोकस करता है आयोग, जैसे कि ये सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है, इस सिद्धांत का ये चरण किसके द्वारा दिया गया है, इस चरण में क्या है, ये सभी चीज़ें रटने वाली होती हैं। जबकि सीबीएसई किस पर फोकस करता है, वो आपका क्रिटिकल थिंकिंग पर फोकस करता है। वो आपसे डायरेक्टली नहीं पूछेगा कि ये सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है या फिर यही सिद्धांत किसने दिया। वो एप्लीकेशन के तौर पर आपसे प्रश्न डिजाइन करके देता है कि एक बच्ची को शुरुआत में सहायता दे, दी जाती है उसकी माता के द्वारा, तो ये क्या है। तो आपको जब डीप आप पढ़े रहेंगे कि इसके फोल्डिंग में क्या होता है कि शुरुआती मदद दी जाती है लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार, तो वो अगर आप समझे रहेंगे तभी वो आप उसका जवाब दे पाएंगे। और वो चीज़ यहाँ यूपी टेट में मिसिंग होता है। यूपी टेट में क्या होता है कि ज़्यादा चीज़ें रटने पर फोकस करता है आयोग। तो ये सभी चीज़ों को, पैटर्न को धीरे धीरे जब आप प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो आपको बारीकी से समझ में आएगा कि क्या चीज़ें पर हमें फोकस करना है और किन चीज़ को इग्नोर करना है यूपी टेट को लेकर के। इन सभी चीज़ों को आप एक से दो महीने ट्राई करिए, निश्चित तौर पर आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा और आप बेहतर स्कोर कर पाएंगे, ना सिर्फ यूपी टेट में बल्कि सुपर टेट की भी परीक्षा में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।